कई साल पहले मैंने अपने माँ बाप के लिए प्रार्थना की बचाने के लिए। मैंने तीन साल प्रार्थना की पर कुछ नहीं हुआ। एक दिन परमेश्वर मुझसे बोला, बिल्कुल साफ। कई बार परमेश्वर आपसे अचानक बात करता है, आप जानते हैं, जिसके लिए आपको संदेह और प्रश्न होता है। परमेश्वर ने कहा, सीढ़ियों से नीचे जाओ और किताब को ख़त्म कर दो, या कहूँ नष्ट कर दो, जो हबली बबली बोतल के अंदर है। मैंने कभी ध्यान नहीं दिया था। हबली बबली एक बोतल होती है जिसमें पानी भरा होता है, उसमें तम्बाकू पड़ा होता है। आप धुएं को लेते हैं, कुछ लोग उसे हुक्का कहते हैं, हम उसे हबली बबली कहते हैं। परमेश्वर ने कहा, सीढ़ियों से नीचे जाओ और उसमें पड़ी काली किताब को नष्ट कर दो। मुझे तो पता भी नहीं था कि वहाँ कोई किताब है। ये मेरे माता पिता के उद्धार के लिए था। मैं नीचे गया और वो बोतल देखी और उसकी बोतल के तले कुछ पत्थर थे। मैं गया और मैंने नष्ट कर दी, न जानते हुए कि मेरे पिता इस बात के लिए बात से दुखी ना होंगे, पर मुझे तो परमेश्वर की आज्ञा माननी थी। मैंने वो किताब ली और आग में फेंक दी। परमेश्वर के सामने सुनो कि चिल्लाने की आवाज़ें आई। मैं सचमुच हैरान हो गया। मुझे आग में उस किताब में से चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी। पहली बात कि वह जल नहीं रही थी। तब मैंने कहा, यीशु के नाम में। तब पवित्र आत्मा मेरे अंदर से हिली, यीशु के नाम में। तब मुझे उसी समय महसूस हुआ कि ये शैतानी है। जब मैंने कहा यीशु के नाम में, तो वो जलना शुरू हो गई और चिल्लाने की आवाज़ें निकलने लगी। तब अगले दिन मेरे माता पिता सभा में आए जहां मैं प्रचार कर रहा था। उस रात वे बचाए गए।
हे दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी वाले बटन को दबाना मत भूलना, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। मैं इस चैनल पर आपके लिए पोस्टर, प्रॉफिट, पास्टर उन सब की गवाहियाँ और उनके प्रचार लेकर आऊँगा कि परमेश्वर ने उनसे कौन से काम लिए, उन्होंने ऐसा क्या किया, परमेश्वर उनकी ज़िंदगियों में क्या किया। मैं इस चैनल पर आपके लिए लेकर आऊँगा, चाहे वो पास्टर किसी भी देश से क्यों ना हो। और आखिरी और ज़रूरी बात, इस चैनल को अपने मसीह भाई बहनों और अपने चर्च के लोगों के साथ बांटना मत भूलना, ताकि वे सब मसीह में बढ़ते जाएं और विश्वास में बढ़ते जाएं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले हफ्ते। अलविदा।